दोस्तों, लोकसभा ने 20 दिसंबर 2023 को जो तीन क्रिमिनल law एक्ट को अमेंडमेंट करके पारित किया था, जिसका नाम है भारतीय न्याय सेकंड संहिता 2023, जो कि इंडियन पीनल कोड 1860 को रिप्लेस करेगा, और दूसरा है भारतीय नागरिक सुरक्षा सेकंड संहिता 2023, जो कि सीआरपीसी 1973 की जगह लेगा, और तीसरा कानून है भारतीय साक्ष्य सेकंड अधिनियम 2023, जिसे इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 की जगह पर लाया गया है। इन्हें पास तो कर दिया गया था, पर इन्हें अभी तक लागू नहीं किया गया था। लेकिन अब ये अनाउंसमेंट हो चुकी है कि ये तीनों कानून 1 जुलाई 2024 से पूरे देश में लागू हो जाएंगे। भारतीय न्याय संहिता देश में क्रिमिनल ऑफेंस को डिफाइन करती है और पनिशमेंट का प्रोविजन भी करती है। इससे पहले IPC में 511 धाराएं थी, लेकिन अब भारतीय न्याय संहिता में सिर्फ 358 धाराएं होंगी और इसमें 21 नए अपराध जोड़ दिए गए हैं और 41 ऐसे ऑफेंस हैं जिसमें सजा को भी बढ़ा दिया गया है। नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 प्रोसीजर को डिफाइन करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये क्रिमिनल प्रोसीजर कोड को यानी कि सीआरपीसी को रिप्लेस करेगा। तो पहले सीआरपीसी में 484 धाराएं हुआ करती थी, जबकि बीएनएसएस में 531 धाराएं होंगी। इसमें 177 धाराएं पूरी तरह से बदल दी गई हैं और 9 नई धाराएं जोड़ी गई हैं और 14 धाराओं को रद्द भी कर दिया गया है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 ये एक्ट इंडियन कोर्ट में एविडेंस की एडमिसिबिलिटी को बताता है और ये कानून सभी सिविल और क्रिमिनल केसेस में लागू होता है। इसमें एफआईआर से लेकर केस डायरी, चार्जशीट और दूसरे प्रोसेस को भी डिजिटल बनाने का प्रोविजन किया गया है। अब इसमें 170 धाराएं होंगी और 24 सेक्शन में इसमें बदलाव कर दिया गया है। पहले एविडेंस एक्ट में 167 सेक्शन हुआ करते थे। तो बेसिकली इन तीनों बड़े कानूनों को बदलने का मेन मकसद ब्रिटिश law के कानूनों को बदलना था, क्योंकि उन कानूनों में सिर्फ पनिटिव एक्शंस पर जोर दिया गया था, लेकिन नए कानूनों में ह्यूमैनिटी को प्रायोरिटी दी गई है। वुमेन और चिल्ड्रन के लिए भी स्पेशल प्रोविजन किए गए हैं और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा प्रायोरिटी पे रखा जाएगा। किसी भी केस में एफआईआर दर्ज होने के कंडीशन में ट्रायल कोर्ट को 3 साल के अंदर फैसला सुनाना होगा और अगर क्रिमिनल देश से बाहर भाग जाता है तो भी पेशी नहीं रुकेगी, उसकी एब्सेंस में भी कोर्ट की कार्रवाई जारी रहेगी और सजा भी सुनाई जाएगी। तो ये थी देश के तीन बड़े कानूनों को लेकर एक नई अपडेट। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।